आज का हमारा टॉपिक quadratic formula है और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरू करते हैं।
Quadratic formula, quadratic formula का यूज़ किया है कि अगर quadratic Equation है उसके रूट निकालना है तो आपको quadratic formula यूज़ करना है। अभी quadratic formula बहुत इजी है। यहाँ पे देखो ये इक्वेशन दी हुई है। अभी आपको एक ये जनरल इक्वेशन यहाँ पे दी हुई है, दोनों कंपेयर करना है। कंपेयर करके आपको ए बी और सी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। समझ में आ गया? तो आपको ए बी और सी की वैल्यू पहले फाइंड आउट करो। तो ए की वैल्यू यहाँ पे क्या आएगी, टू आएगी। बी की वैल्यू क्या आएगी, बी की वैल्यू माइनस सेवन और सी की वैल्यू थ्री आएगी। ओके, अभी ए बी सी की वैल्यू मिल गई। अभी, अभी देखो क्वाड्रेटिक है तो इसके रूट कितने होंगे, दो रूट होंगे। तो यहाँ, यहाँ पे देखो फॉर्मूला देखो, इधर पे यहाँ पे प्लस और माइनस दोनों दिया हुआ है। प्लस और माइनस से हमको दो वैल्यू मिलेगी, एक पॉजिटिव, एक, एक में प्लस, एक में प्लस किया होगा, एक में माइनस किया होगा। ओके, इसलिए प्लस और माइनस ये दो वैल्यू मिलती है। दो वैल्यू क्यों मिलती है, क्योंकि ये quadratic Polynomial है। तो quadratic Equation में दो वैल्यू मिलती है, अगर क्यूबिक होती तो तीन वैल्यू मिलती। समझ में आ गया? तो रूट किसके ऊपर डिपेंड है, डिग्री ऑफ द polynomial पे। अभी आपको यहाँ पे आपको वैल्यू पुट करनी है। अभी देखो b square minus four a c, अभी बी स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी बी की वैल्यू क्या थी, माइनस सेवन थी। तो माइनस सेवन का स्क्वायर क्या होगा, फोर्टी नाइन। तो यहाँ पे फोर्टी नाइन दिया हुआ है। ओके, बाद में four a c minus four a c, तो फोर ए सी यानी फोर इंटू ए, ए, ए की वैल्यू क्या है टू और सी की वैल्यू क्या है थ्री। तो फोर टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा फोर टू ज़ा, सॉरी फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर आया। ओके, तो इस तरह से आपको यहाँ पे देखा। बाद में, बाद में यहाँ पे देखो बी की माइनस बी, माइनस बी, अभी बी माइनस बी यानी बी की वैल्यू क्या है, माइनस सेवन है। तो बी की वैल्यू माइनस सेवन। अभी देखो यहाँ पे माइनस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो यहाँ पे प्लस सेवन आएगा। तो माइनस बी की वैल्यू क्या आई, प्लस सेवन आई। समझ में आ गया? अभी डिनोमीटर में टू ए है, तो अभी टू ए की वैल्यू क्या है, टू, तो टू टू ज़ा क्या आएगा, फोर आएगा। ओके, तो डिनोमीटर में देखो फोर आ गया, आ गया फोर, बस इतना हो गया। बाद में क्या करना है आपको कि इन दोनों का सब्ट्रैक्शन करना है। फोर्टी नाइन माइनस ट्वेंटी फोर, तो उसका सब्ट्रैक्शन आता है ट्वेंटी फाइव। तो देखो यहाँ पे नीचे ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है। अभी आपको उसका क्या निकालना है, स्क्वायर रूट निकालना है। ओके, तो अभी ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट निकालना है, तो seven plus minus under root twenty five answer आया है। ओके, डिवाइड फोर है। अभी उसका स्क्वायर रूट निकालोगे ट्वेंटी फाइव का तो फाइव स्क्वायर रूट आता है। तो देखो यहाँ पे फाइव लिखा हुआ है, यहाँ पे देखो फाइव है। ओके, तो ये ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट है। बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे seven plus minus five plus minus five upon four है। अभी एक में प्लस करना और एक में क्या करना है, माइनस। तो देखो एक में प्लस किया और एक में क्या किया, माइनस। तो सेवन प्लस फाइव यानी क्या होगा, ट्वेल्व होगा। तो यहाँ पे दिया हुआ है ट्वेल्व अपॉन फोर और सेवन माइनस फाइव यानी सेवन माइनस फाइव क्या होगा, टू। ओके, तो टू अपॉन फोर इधर पे दिया हुआ। ओके, अभी कैंसलेशन होगा, ट्वेल्व अपॉन फोर तो फोर वन जा फोर थ्री जा, तो आंसर थ्री आया। ओके, अभी टू अपॉन फोर दिया हुआ है तो टू वन जा टू टू जा, तो वन अपॉन टू आंसर आया। तो यहाँ पे वन अपॉन टू आंसर आता है। समझ में आ गया यहाँ पे। ओके, इसी प्रकार अनदर एग्जाम्पल लेते हैं हम। पहले आपको देखो क्या करना है, यहाँ पे ये इक्वेशन है उसको जनरल इक्वेशन से कंपेयर करो और ए बी सी की वैल्यू फाइंड आउट करो। बाद में यहाँ पे ए बी सी की वैल्यू पुट करना है। अभी ए बी सी की वैल्यू पुट करके आपको सोल्व करना है। ओके, कभी-कभी अंडर रूट में भी आंसर आ सकता है। तो यहाँ पे देखो अभी ये बी है, बी स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर। ओके, तो वन आता है बराबर। बाद में माइनस फोर ए सी यानी माइनस फोर ए क्या है टू और सी क्या है माइनस फोर। ओके, अभी माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, तो प्लस थर्टी टू इसका आंसर आता है इसको सोल्व करें तो, यानी माइनस माइनस प्लस और फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन इंटू टू यानी थर्टी टू। तो देखो यहाँ पे प्लस थर्टी टू दिया हुआ है, तो देखो यहाँ पे प्लस थर्टी टू दिया हुआ है। अभी देखो यहाँ प्लस और माइनस एज इट इज़। अभी आपको बी की वैल्यू देखना है, बी की वैल्यू क्या है वन, तो यहाँ पे देखो माइनस बी की वैल्यू क्या होगी माइनस वन। डिनोमीटर में क्या है टू ए, टू ए तो ए की वैल्यू क्या है टू, ए की वैल्यू तो टू ए, डिनोमीटर में टू ए है तो ए की वैल्यू टू है, तो टू इंटू टू तो क्या आएगा फोर, तो डिनोमीटर में क्या आएगा फोर आएगा। ओके, तो टू ए की वैल्यू फोर आ गई। अभी यहाँ पे देखो अभी वन प्लस थर्टी टू यानी थर्टी थ्री आया। अभी देखो प्लस और माइनस है तो एक में प्लस करना है एक में माइनस करना है। ओके, तो एक, एक में मिडल में प्लस करना है एक में माइनस करना है। समझ में आ गया। Thank you for watching my video.
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी चैनल jaymin's Education को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाइए।